हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम शमाइल है, आप लोग देख रहे हैं वाई टेक न्यूज़। स्टार्ट करता हूँ आज की वीडियो। आज मैं आपको बताऊंगा कुछ हिडन एंड यूनिक फीचर के बारे में एक्सपीरिया XZ3 के 2021 में। अब आप जानते हैं ये फ़ोन ऑल अराउंड कुछ 2018 में लॉन्च हुआ था, एज अ फ्लैगशिप फ़ोन था और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी हुआ था। अब ये फ़ोन पाकिस्तान में एज अ किट आते हैं, तो हम देखेंगे कि यहाँ पर आपको क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं और कैसे आप उनको यूज़ कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों बात करूँ पहले फीचर की, तो यहाँ पर आपके पास सेटिंग्स में आता है पहले फीचर। सेटिंग्स में जाके सबसे ज़्यादा फेवरेट फीचर जो है मेरा वो साउंड्स में आता है डायनामिक वाइब्रेशन। अब इसको जैसे ही आप ऑन करते हो तो आपका जो फ़ोन है वो खुद से वाइब्रेट होता है साउंड के साथ साथ, और यहाँ पर आप वाइब्रेशन को कम ज़्यादा भी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर मैंने अपनी वीडियो चलाई, अब यहाँ पर वाइब्रेशन का देख सकते हैं आप कि वाइब्रेशन को मैं चाहूँ तो कम कर सकता हूँ, बंद कर सकता हूँ या ज़्यादा कर सकता हूँ। और इसकी जो वाइब्रेशन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और यहाँ पर आपको जो वीडियो का जो एक्सपीरियंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा कर देता है। साउंड क्वालिटी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बेहतर होती है और वाइब्रेशन के साथ स्टीरियो स्पीकर के साथ ये फ़ोन कमाल कर देता है वीडियो में। तो ये एक्सपी ये जो फीचर है ये मेरा one of the favourite feature है। अब मैं बात करूँ अगर दूसरे फीचर की, तो वो आता है बैटरी के रिगार्डिंग। अब ज़्यादातर लोग बोलते हैं यार इसकी बैटरी जो है ना three thousand three hundred M H, M H battery है, जो कि आजकल के हिसाब से लोग समझते हैं कि कम है। लेकिन भाई यहाँ पर जो बैटरी के मोड्स दिए हुए हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। जैसे कि अगर आप स्टेमिना मोड इसका ऑन कर ले तो जैसे कि देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पर स्टेमिना मोड पहले ही ऑन है, मैं ज़्यादातर ऑन रखता हूँ इसको। इसकी वजह ये है कि स्टेमिना मोड जैसे ही मैं यहाँ पर ऑन रखता हूँ तो यहाँ पर जो ये फ़ोन है इसकी जो परफॉर्मेंस है, जो बैटरी की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। यहाँ पर मुझे ये फ़ोन अराउंड साढ़े पाँच घंटे का ऑन स्क्रीन टाइम देता है स्टेमिना मोड के साथ। अगर मैं स्टेमिना मोड को ऑफ़ कर देता हूँ तो इसकी जो बैटरी परफॉर्मेंस है वो अराउंड चार घंटे तक हो जाती है। अच्छा, स्टेमिना मोड को ऑफ़ करने से कुछ डिसएडवांटेज ज़रूर हैं, जैसे कि आपका जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है वो काम नहीं करता, बैकग्राउंड एप्लीकेशन जो है वो बंद कर देता है ये फ़ोन। लेकिन इन दी एंड जो रिज़ल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है और आपको जो परफॉर्मेंस है बैटरी की वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो जाती है। इसके अलावा यहाँ पर एक और फीचर है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है, वो है बैटरी केयर। अब ये फीचर जो है ये चार्जिंग के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा काम आता है। ज़्यादातर हम जो है रात में चार्जिंग पे लगा के ना फ़ोन भूल जाते हैं और फ़ोन ओवर चार्ज होके बैटरी को जो है ख़राब कर देता है। ज़्यादातर फ़ोन में पहले ऐसा होता था, लेकिन एक्सपीरिया ने 2018 में ही ये फीचर इंट्रोड्यूस करा दिया था, जो कि नाम से यूज़ बैटरी, बैटरी केयर के नाम से। अब बैटरी केयर के नाम से ये फीचर है यहाँ पर। अब यहाँ पर मैंने ये फीचर ऑन किया हुआ है अभी, तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है यहाँ पर कि जब भी मैं जो है मोबाइल चार्ज पे लगाता हूँ और अगर मैं भूल जाता हूँ, जैसे कि मैं सो गया मोबाइल चार्ज पे लगा के, तो 90 परसेंट होने के बाद चार्जर जो है वो फ़ोन को ऑलमोस्ट जो है स्टॉप कर देता है चार्जिंग करना, ताकि इसकी जो बैटरी है वो ये ओवर चार्ज ना कर दे। इसके अलावा यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ये फ़ायदा है कि अगर आप रात में टेंशन फ्री होकर भी अपने फ़ोन को चार्ज पे लगा सकते हो। इसके अलावा बात करूँ अगर नेक्स्ट फीचर की, तो यहाँ पर नेक्स्ट फीचर आता है हमारे पास नीचे जाके सिस्टम में। सिस्टम में जाके यहाँ पर आता है गेस्चर्स। अब गेस्चर पे सबसे पहले हम ऑप्शन पे आते हैं साइड सेंस। अब ये साइड सेंस का जो ऑप्शन है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। जैसे ही मैं यहाँ पर डबल टैप करूँगा साइड पे, तो यहाँ पर जो है इस तरफ, तो यहाँ पर जो है वन सेकेंड, हाँ ये आ गया। यहाँ पर जो है देख सकते हैं कि यहाँ पर आपके पास एप्लीकेशन आ जाती हैं और यहाँ पर आपके पास जो है काफ़ी ज़्यादा जो है ऑप्शन आ जाते हैं। वाईफाई का ऑप्शन है, इसके अलावा जितने भी आप ऑप्शन चाहें यहाँ पर लगा सकते हैं और इसको आप जो है ऐसे ही बंद भी कर सकते हैं। तो ये ऑप्शन कभी-कभी हिट एंड मिस से दे सकते हैं कि कभी-कभी जो है ऐसे काम नहीं करता, लेकिन ज़्यादातर ये ऑप्शन जो है ना काम करता है। आप देख सकते हैं कि ज़्यादातर जो है ये ऑप्शन काम करता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है अगर आप ऐसे बंदे हो। लेकिन ज़्यादातर जो है ना, जैसे कि आप काम कर रहे हो तो ज़्यादातर इसको इस पर जो है ना हाथ गलती से लग जाता है, तो ये खुद ब खुद भी ऑन हो जाता है। तो ज़्यादातर मैं इस ऑप्शन को ऑन ऑफ ही रखता हूँ, लेकिन अगर आप चाहें तो इस ऑप्शन को ऑन रख सकते हैं। इसके अलावा बात करूँ दूसरे ऑप्शन की, तो वो है वन हैंडेड मोड। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि वन हैंडेड मोड आप नीचे स्लाइड करके जो वन हैंडेड मोड है उसको ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा स्लाइड बैक करके वन हैंडेड मोड को ऑफ कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है वो है स्मार्ट बैकलाइट कंट्रोल। मतलब अगर आप जब तक फ़ोन की स्क्रीन पे देख रहे होंगे, जब तक आपका जो फ़ोन है वो इसकी जो स्क्रीन है वो ऑन रहेगी। और ये जो है जैसे कि अगर कोई बुक पढ़ रहे हैं और बार बार आप चाहते हैं कि भाई जो आपका जो स्क्रीन है वो मैं जो है बार बार ऑफ ऑन ना करनी पड़े, तो इस तरह से ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करता है। इसके अलावा यहाँ पर आ जाता है स्मार्ट की बिहेवियर। अब स्मार्ट की से आप क्या चाह रहे हैं, मतलब स्मार्ट की अगर आप जो है डबल टैप करें तो क्या हो, यहाँ पर आ जाता है गूगल का जो है वो ओपन हो जाता है असिस्टेंट। जैसे जैसे ही मैंने डबल प्रेस किया स्मार्ट जो हमारी पावर बटन से, और यहाँ पर जो गूगल की गूगल की जो असिस्टेंट था वो ओपन हो गया है। तो डबल टैप अगर आप पावर बटन करेंगे तो आपका जो असिस्टेंट है वो ओपन हो जाएगा। इसका लॉन्च कैमरा है, इसका आप चाहें तो कुछ भी नहीं कर सकते। इसके अलावा यहाँ पर ऑप्शन है when to show जो आपका ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले अगर आप चाहो तो ऑलवेज ऑन रख सकते हो, चाहो तो स्मार्ट एक्टिवेशन कर सकते हो, चाहो तो आप जैसे ही फ़ोन को लिफ्ट करो उस टाइम पे ऑन हो, चाहो तो ऑफ भी कर सकते हो। तो यहाँ पर ये सारे ऑप्शन है, इसमें से आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे ऑप्शन है। स्मार्ट कॉलिंग हैंडलिंग, जैसे ही आप कान पे फ़ोन को लगाओगे तो फ़ोन जो है आपका खुद ब खुद कॉल अटेंड कर लेगा। अब ये फ़ोन भी, ये फीचर भी जो है काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है कुछ लोगों के लिए। ज़्यादातर लोग जो है ना चाहते नहीं है कि जो है ना अगर सो रहे हो तो फ़ोन डायरेक्ट कान पे लगाएं और फ़ोन जो है खुद ब खुद अटेंड हो जाए।
इसके अलावा बात करूँ अगर और फीचर्स की, तो और फीचर के लिए आप अपीयरेंस में चले जाएं। अपीयरेंस में जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसे ग्रिड साइज़ है। अब यहाँ पर आप ग्रिड साइज़ जो है, जो है चेंज कर सकते हैं, जैसे कि 4.5 है, 4.4 है, 5.5 है और 5.6 तक आप रख सकते हैं। मतलब जो एप्लीकेशन लेआउट है उसको आप बढ़ा भी सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास ट्रांजैक्शन का ऑप्शन आया था, आप ट्रांजैक्शन भी सेट कर सकते हो स्क्रीन की कि आपको कौन सी ट्रांजैक्शन यहाँ पर चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर जो ऑप्शन आता है वो आता है वीडियोज़ का। अब यहाँ पर आप कोई भी वीडियो जो है, जैसे कि आप ज़्यादातर एंड्रॉयड में देखते हो तो यहाँ पर आप कोई भी एप्लीकेशन की वीडियो लगा सकते हो। इसके बाद शॉर्टकट्स का ऑप्शन आया है कि शॉर्टकट आप कोई भी यहाँ पर जो है स्क्रीन पर लगा सकते हो। इसके अलावा वॉलपेपर आप चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर लाइव वॉलपेपर दिए हुए एक्सपीरिया ने अपने जो लाइव वॉलपेपर लगा सकते हो आप। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास एक्सपीरिया लूप्स का ऑप्शन आया है। अब एक्सपीरिया लूप्स जो है ये एनिमेशन है जो कि पीछे आपके चलती हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन आया था, जो कि मैं आपको बता दूँ डिस्प्ले में आप क्या क्या लगाना चाहते हो। अगर आप ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में अपनी फ़ोटोज़ भी लगाना चाहते हो तो यहाँ पर आप ऑन कर सकते हो और आपकी फ़ोटोज़ लग जाएंगी। इसके अलावा डेमो फ़ोटो लगाना चाहते हो, अपनी खुद की डिवाइस की फ़ोटो लगाना चाहते हो तो आप डिवाइस की फ़ोटो भी लगा सकते हो। उसके लिए आपको ये ऑन करना पड़ेगा, तो आपकी जो है डिवाइस की फ़ोटो जो है आपके जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है उस पर लग जाएंगी। जैसे कि मैं थोड़ा दिखाता हूँ आपको। आ, मैं ज़रा इसको आ, आपके जो स्टैमिना मोड को ऑफ़ कर देता हूँ और यहाँ पर हम ऑफ़ कर देते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही ये ऑन होगा तो यहाँ पर आपके पास जो पिक्चर्स हैं वो बैक हैंड पे आ जाती हैं। मतलब जैसे कि वन सेकेंड, यहाँ पर वन सेकेंड मैं दोबारा ऑन कर लेता हूँ। ऑन की भी थी नहीं की थी मैंने, यहाँ पर मैं दोबारा ऑन कर लेता हूँ। वन सेकेंड, अब देखते हैं। देखें बैक हैंड बैक पे जो है पिक्चर्स आ गई, देख सकते हैं आप। तो बैक पे जो पिक्चर्स आ जाती हैं आपके ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के ना, बैक पे पिक्चर आ जाती हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम करती हैं। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास म्यूज़िक इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन, म्यूज़िक इन्फॉर्मेशन कर सकते हो, स्टिकर लगा सकते हो। तो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन आ जाते हैं ऑलवेज ऑन डिस्प्ले। उसके बाद क्लॉक का ऑप्शन आ जाता है, आप क्लॉक कौन सी है तो क्लॉक आप कोई भी लगा सकते हो। सो भाई ये थे कंप्लीट फीचर्स हमारे एक्सपीरिया XZ3 के। I hope आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो। इसके अलावा इसके अगर आप कोई भी और फीचर के बारे में जानना चाहते हो तो नीचे कमेंट में लिख सकते हो। मेरे ख्याल में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फीचर हैं। एक्सपीरिया ने 2018 में भी आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे फीचर दिए थे जो कि अभी भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हैं, खासतौर पे डायनामिक वाइब्रेशन और बैटरी केयर के जैसे ऑप्शन तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे ऑप्शन है, स्टैमिना मोड। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.